Hello, Assalamu alaikum students. How are you all? I hope all of you are fine. Kids, तो आज हमें स्टार्ट करना है चैप्टर टू। चैप्टर वन हमारा फिनिश हो गया है। आई होप आप लोगों ने नोटबुक बनाया होगा, सारा एक्सरसाइज वर्क अपने नोटबुक पे नोट किया होगा। अब हम स्टार्ट कर लेते हैं चैप्टर टू। तो चैप्टर टू आपका है living and non living things. Living हो गई जानदार चीजें, लिविंग किसको कहोगे? जानदार चीजें जिनमें जान होती है। एंड नॉन लिविंग थिंग्स हो गई बेजान चीजों को आप नॉन लिविंग थिंग्स कहोगे। थिंग्स कहते हैं चीजें, ठीक है। देन इसके बाद है थिंक अबाउट इट। इसके बारे में आपको थोड़ा सा सोचना है, पहले हम थोड़ा ऊपर पढ़ लेते हैं। यहाँ पे थिंक अबाउट इट, इसके बारे में थोड़ा सोचो। Being alive, Noor and Kabir were sitting in the park. Noor और कबीर जो थे वो कहाँ पे बैठे हुए थे? पार्क में बैठे हुए थे। आपको सोचना है, ये एक छोटी सी कहानी बता रहा है आपको कि नूर और कबीर एक लड़का और लड़की है, वो कहाँ पे बैठे हुए थे? पार्क में बैठे हुए थे। अच्छा जी, Kabir picked up stones and threw them into the pond. और जो कबीर था उसने पत्थर उठाए और उनको उठा के कहाँ फेंका? थ्रू हो गया फेंका, पाउंड में, तालाब में फेंक दिया। पत्थर उठाए और उनको तालाब में फेंक दिया। Noor spotted a butterfly and run after it. Noor ने क्या देखा? स्पॉटेड कहते हैं देखना, ठीक है। बटरफ्लाई हो गई तितली। नूर ने जो है एक बटरफ्लाई देखी, तितली देखी, एंड रन आफ्टर इट, और उसके पीछे वो दौड़ने लगी, तितली के पीछे नूर दौड़ने लगी, ठीक है। But could not catch it, लेकिन वो उसको पकड़ नहीं पाई, बटरफ्लाई को नहीं पकड़ पाई। Why was, why was Kabir able to pick up the stone? अब आपको ये सोचना है कि कबीर को ये जो स्टोन था वो मतलब कबीर ने तो उठा लिया है ना, पत्थर उठा लिया, लेकिन जो नूर थी, Noor was not able to catch the butterfly, लेकिन नूर के पास ये काबिलियत नहीं थी कि वो बटरफ्लाई पकड़ सके। जैसे इसने, किसने, कबीर ने जो है पत्थर उठा लिया था, लेकिन नूर ने बटरफ्लाई नहीं पकड़ पाई। अब क्यों बटरफ्लाई नहीं पकड़ पाई, सोच रहे हो आप? और दूसरे ने तो पत्थर तो पकड़ लिया था, उसने फेंक भी दिया। तो ये जो बटरफ्लाई है वो लिविंग थिंग है, है ना, वो इजीली मूव कर सकती है। वो भाग गई, वो क्यों किसी के हाथ में आ गई, आएगी, क्योंकि वो लिविंग थिंग है। तो यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि लिविंग थिंग्स जो है वो मूव कर सकती है, है ना, एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है। अब ये स्टोन जो है, पत्थर जो है, ये क्या है? नॉन लिविंग थिंग्स है, वो अपने आप मूव नहीं कर सकते। उनको मूव करने के लिए इंसान की जरूरत पड़ेगी या किसी, जैसे उसने उठाया पत्थर है ना तो फेंक दिया। तो नॉन लिविंग थिंग्स इजीली हम उनको पकड़ सकते हैं, नॉन लिविंग थिंग्स नहीं पकड़ में आती क्योंकि वो मूव करती हैं, ठीक है। समझ आया? आपने इतना सोचने के लिए कह रहा था तो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
तो ये पता चला हमें इससे कि लिविंग थिंग्स कैन मूव ठीक है। अब अब देखो there was a cat in Rohan house there was a cat in Rohan house Rohan के घर में क्या थी? एक बिल्ली थी। कैट हो गई बिल्ली। It had four beautiful tiny kittens उसके जो हैं केट के क्या थे? चार खूबसूरत ये थे किटन्स थे, बच्चे थे उसके। केट के बच्चों को किटन्स कहा जाता है, ठीक है। अच्छा जी the kittens grew up fast and started running around the house जो किटन्स थे, <clears throat> बिल्ली के जो बच्चे थे, वो काफ़ी जल्दी मतलब फास्ट ग्रो होने लगे ग्रो होने लगे, बढ़ने लगे, बड़े हो गए जल्दी जल्दी and started running around the house और वो पूरे घर में दौड़ने लगे। अब मुझे बताओ कि ये जो कैट है ये और इसके किटन्स लिविंग है कि नॉन लिविंग है? लिविंग है वेरी गुड ये लिविंग थिंग्स हैं, ठीक है। अच्छा जी। Rohan mother gave the milk Rohan की मोम उन्हें उन किटन्स को क्या देती है? दूध देती है। यहाँ पिक्चर में दिख रहा है ना आपको? ये देखो, है ना? Then things that can move breathe eat and grow are called living things ये बात आपको ध्यान में रखनी है। लिविंग थिंग्स जो मूव करती हैं मूव हो गया एक जगह से दूसरी जगह जाना ब्रीथ हो गया सांस लेना। एंड ईट हो गया खाना, है ना? एंड ग्रो और जो बढ़ती हैं, बड़ी होती हैं और काले लिविंग थिंग्स जो चीज़ें मूव करती हैं ब्रीथ करती हैं, खाती हैं एंड बड़ी होती हैं, उन चीज़ों को क्या कहा जाता है? लिविंग थिंग्स कहा जाता है। ये याद रखोगे ना? Things that can move breathe eat and grow are called living things ठीक है? समझ आ रहा होगा आई होप अच्छा जी things such as stone can not move on their own है ना? जो स्टोन्स है, पत्थर स्टोन्स किसको कहोगे? पत्थर। वो जो है कैन नॉट मूव नहीं मूव हो सकते, एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते अपने आप, है ना? दे डू नॉट ब्रीथ वो सांस भी नहीं ले सकते एंड ग्रो और वो बढ़ भी नहीं सकते। Such things are called non living things जो चीज़ें सांस नहीं ले सकती, खाना नहीं खा सकती, बड़ी नहीं हो सकती, उन चीज़ों को नॉन लिविंग थिंग्स कहा जाता है। आप ये समझ में आ रहा है कि जो चीज़ें मूव कर सकती हैं ईट कर सकती हैं ग्रो कर सकती हैं ब्रीथ कर सकती हैं, उनको लिविंग और जो ये सारी चीज़ें नहीं कर सकती, वो हो गई नॉन लिविंग थिंग्स दोनों definitions tip of the tongue आपको याद होनी चाहिए। Then the cat and the kittens are living things और जो केट और किटन्स थे, ये क्या है? लिविंग थिंग्स हैं। क्योंकि ये बढ़ते भी हैं, है ना? बड़े भी हो गए थे बहुत जल्दी। अच्छा जी, ये मूव भी करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह भी जाते हैं ब्रीथ भी करते हैं ईट भी करते हैं कि नहीं? तो ये लिविंग थिंग्स हैं। We are also living things हम भी लिविंग थिंग्स हैं, है ना? आप पहले जब एल के जी यू के जी में थे तो आप छोटे थे, आप बड़े हो गए हो फ़र्स्ट क्लास में पूछे हो तो आप ग्रो कर रहे हो, है ना?
है ना? तो ये लिविंग क्वालिटीज हमें भी हैं, हम भी लिविंग थिंग्स हैं, जानदार चीजें हैं। जो चीजें मूव करती हैं, ब्रीथ करती हैं, ईट करती हैं, ग्रो करती हैं, उन चीजों को लिविंग थिंग्स कहा जाता है। समझ आ रहा होगा I hope. Then name three living things and three non living things in the picture. Picture में दे, आपको देखना है यहाँ से थ्री लिविंग थिंग्स जिनमें जान है उनके नाम लिखने हैं यहाँ पे, और नॉन लिविंग थिंग्स जो पिक्चर में देख रहे हो नॉन लिविंग थिंग्स क्या क्या है उनके यहाँ पे आपको नाम लिखना है। कर सकते हो ये? तो मैंने यहाँ पे लिख दिया आपके लिए। लिविंग थिंग्स में हम कैट है, किटन्स है, है ना, किटन्स हो गए बिल्ली के बच्चे, बॉय है, बॉय भी लिख सकते हैं या रोहन है ना। तो ये पिक्चर में ये है लिविंग थिंग्स। और नॉन लिविंग थिंग्स क्या है, बेड है, टेबल है, पिलोस है, है ना, ब्लैंकेट भी है। अच्छा जी, और क्या है जो भी मतलब आपको वहां पे लगता है नॉन लिविंग थिंग है वो आप लिख सकते हो, ठीक है। Then it's all about for today. Thank you.